Hello creative actors, this side Amit Singh, I am an actor film maker. This is presented by Lemon Chillies film. आज के समय में, आज के बदलते दौर में आपको क्या लगता है कि आपके अंदर सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है और क्या होनी चाहिए? दोस्तों, मेरा और मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस मैं अपने इन वीडियोस में साझा करता हूं। इस वीडियो को कृपया करके अंत तक देखिएगा, अदरवाइज़ आप एक्टर जब बनने की कोशिश करेंगे या शुरुआत करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको परेशानी हो ही जाएगी। इस वीडियो की श्रृंखला में मैंने आपको बहुत सारी एडवाइस दी, बहुत सारे बातें बताई, बहुत सारी चीज़ों से रूबरू कराया, लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज के समय में जब आप एक्टर बनने की सोच लेते हैं तो आपको सबसे ज़रूरी हो जाता है कि आप अपने आप को टेक्निकली स्ट्रॉन्ग करें। टेक्निकल स्ट्रॉन्ग से मतलब होता है कि आप कैमरे के बारे में भी समझें। आज के समय में हर किसी के पास एक एंड्रॉयड फ़ोन है। उस एंड्रॉयड फ़ोन में भी एक मैनुअली सेटिंग होती है, यानी कि कहा जाए उसमें I S O क्या होता है, अपर्चर क्या होता है, शटर स्पीड क्या होती है, इन तरह की चीज़ों पर भी आपको फोकस लेना चाहिए। जैसे कि जब हम शुरुआत करते हैं तो एज एन एक्टर तो हम अपने आप को जो है अपने फीलिंग्स पे काम करते हैं, ऑब्जर्वेशन पे काम करते हैं और किस तरह से होता है ये सब कुछ जो है हवा वाली बातें हैं। यानी कि कहा जाए अगर आपके अंदर फीलिंग्स अच्छी हैं, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर आपके अंदर फीलिंग्स हैं, आप किसी चीज़ को अच्छे से समझ सकते हो और डायलॉग बोल सकते हो उसी फील के साथ, तो आप बतौर बतौर एक्टर अपने आप को बतौर अभिनेता आप इस्टेब्लिश कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके अंदर फीलिंग्स नहीं हैं, आप चीज़ों को पकड़ नहीं पाते, उसकी पकड़ आपकी मजबूत नहीं है, यानी कि कहा जाए आप डायलॉग जब बोलते हैं तो वो फील नज़र नहीं आता, तो वहाँ पर आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। यानी कि आपका जो फील है, जब आपको वही जस्टिफाई नहीं कर रहे हैं आप किसी डायलॉग का, मान लीजिए आपको रोते हुए बोलना है और आप रो ही नहीं पा रहे हैं, आपकी आंखों से आंसू ही नहीं आ रहे और सिर्फ और सिर्फ आप एक्सप्रेशंस देने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी कोशिश कर रहे हैं नहीं वो, तो जो डायलॉग है वो बिल्कुल फीका नज़र आएगा और बिल्कुल एक्सप्रेशंस लेस नज़र आएगा, यानी कि उसमें अंदर एक्सप्रेशंस है ही नहीं। तो वहाँ पर जो आपका डायलॉग है, जो आपका फील है, वो आपका गड़बड़ हो गया और आपका जो ऑडिशन है या फिर आपका जो सीन है, जो शॉट चल रहा था, वो फेल हो गया। इसी के लिए आपको जो है बात करें टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे, उसी तरह से आपको जब आप टेक्निकली भी आप स्ट्रॉन्ग करते हैं अपने आप को तो बहुत सारी चीज़ें आपको पता लगती हैं। अब मान लीजिए कि एक डायरेक्टर साहब ने बोला कि आपको रोलिंग कैमरा एंड एक्शन, उसके बाद आपको ये नहीं पता कि आपका जो हाथ है वो कहाँ तक आ रहा है, यानी कि हाथ में कहाँ तक मैं दिख रहा हूँ और मेरा जो फ्रेम है वो कहाँ तक लगा हुआ है, आपको पता ही नहीं है कि फ्रेम क्या होता है, एंगल्स क्या होते हैं, किस तरह से लगा हुआ है। इन सारी चीज़ों के बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए। और जब आप एक्टर बनने की शुरुआत करते हैं तो आपको इन सब चीज़ों की नॉलेज लेनी चाहिए। आज के समय में तमाम वीडियोज़ पड़ी हैं, यानी कि कहा जाए तो एक्टिंग से रिलेटेड हो, चाहे वो कैमरे से रिलेटेड हो, चाहे वो मोबाइल से फिल्मोग्राफी हो, किस तरह से आप फिल्म कर सकते हैं, बना सकते हैं, तो वो आप जो है चीज़ों को देखिए, समझिए।
इससे आपको एक पर्सनली फीलिंग आएगी कि आप किस तरह से एज एन एक्टर अपने आप को ग्रो करेंगे, एज अ फिल्म मेकर अपने आप को ग्रो करेंगे, एज अ technical एस्पेक्ट से भी आप अपने आप को मजबूत कर सकते हैं। और जब आप अपने आप को इस तरह से मजबूत करना शुरू कर देते हैं तो आपको जो है अपने ऊपर फील होता है कि यार मैंने कुछ अच्छा किया, and you will feel something good. और आपको ये मज़ा आता है कि आपको ये पता होता है कि मैं अब ये जो चीज़ जो दे रहा हूँ, यानी कि जो एक्सप्रेशंस निकल के आ रहे हैं वो कहाँ पर आ रहे हैं, किस तरह से निकल के आ रहे हैं। और जब मेरे को कैमरा फेस कर रहा हूँ तो मेरा जो फेस है वो इस वक्त किस एंगल पर होना चाहिए। जैसे अब मैं इधर देख रहा हूँ तो मुझे पता है मेरा ये जो लेफ्ट जो फेस है वो मुझे दिखाई दे रहा है इस वक्त, लेकिन जैसे ही मैं इधर करूँगा तो आप देख पा रहे होंगे कि मेरा राइट फेस हो गया। अब मैं ऐसे करूँगा तो आपने देखा फ्रंट आ गया। तो ये हल्का सा टिल्ट, हल्का सा इधर मैंने टिल्ट किया, राइट। आपने देखा कि किस तरह से जो मेरा मूवमेंट हो रहा था वो अगर आपको पता लग जाए कि कहाँ पर कैसे करना होता है, किस तरह से होता है, टिल्ट अप बोलते हैं, टिल्ट डाउन करते हैं और चिन अप चिन डाउन, ये सब बहुत सारी चीज़ें बोली जाती हैं। तो आपको टेक्निकली भी बहुत सारी चीज़ें समझनी चाहिए। उसके लिए जो है आप एंगल्स, कैमरा एंगल्स, शॉट्स और कितनी तमाम तरह की चीज़ें हैं वो सब पढ़िए। गूगल पर तमाम तरह की चीज़ें अवेलेबल हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं, वो आपको पढ़नी चाहिए। यकीनन मानकर चलिए कि यदि आप एक्टर बनने की शुरुआत कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपना खुद का दीपक जलाना होगा, यानी कि अपो दीपो भव, यानी कि जो गौतम बुद्ध जी ने कहा था अप दीपो भव, अपना दीपक स्वयं बनो। यानी कि जब तक आप अपने आप को खुद में नहीं पहचानेंगे कि आप क्या हैं, किस तरह से आप शुरुआत कर सकते हैं, तब तक आपके अंदर वो एक वर्सटैलिटी नहीं आएगी जब तक आप नज़र नहीं आएंगे अपने आप में। पहले अपने आप को पहचानिए, अपने आप को समझिए। जब तक आप अपने आप को नहीं समझेंगे तब तक कुछ नज़र नहीं आएगा आपको, सब कुछ धुंधला धुंधला सा धुंध नज़र आएगी। इस धुंध भरे माहौल में, इस ऐसे माहौल में जहाँ पर आज के समय में इंटरनेट है, आज के समय में आ, सोशल मीडिया आ गया है, तो इस मीडिया में, सोशल मीडिया इंटरनेट के माध्यम में आपको अपनी एक पहचान बनाना बड़ा मुश्किल हो गया है। यानी कि कहा जाए तो हर कोई कोई ना कोई निकलता हुआ नज़र आ रहा है कि आज हमें ये वीडियो मिली और रिकमेंडेशन में आ रही है, आज हमें ये वीडियो मिली हमें रिकमेंडेशन में आ रही है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे लिए क्या ज़रूरी है वो समझ में नहीं आता। तो दोस्तों यकीन मानकर चलिए कि हम लोग यहाँ पर आपको वही चीज़ एडवाइस करते हैं जो आपके लिए ज़रूरी है। जब आप शुरुआत करते हैं अपने एक्टिंग के माध्यम से, अपने फिल्म मेकिंग के माध्यम से या किसी भी तरह के शुरुआत जब आप करते हैं तो आपको क्या करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। I hope आप समझ गए होंगे, और समझ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए, क्योंकि आने वाले समय में अगर लोग इस तरह की वीडियोस को देखेंगे तो उनका जो दिमाग है वो ओपन होगा कि किस तरह से मुझे काम करना है, कैसे इस इंडस्ट्री में अपना नाम बनाना है।
I hope आप करेंगे और ज़रूर करेंगे। उम्मीद है कि आपको बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन लगी होगी। लगी है तो ज़रूर मेरे इस चैनल को फॉरवर्ड कीजिए और लोगों तक पहुंचाइए। एक बार सब मिलकर बोल दीजिए, हे bollywood.